हेलो गाइस, असलाम अलेकुम, हावार यू आल, उमीद करते हैं आप लोग सब थीक होंगे, खुश होंगे, मज़र में होंगे तो आज की वीडियो में हम रिस्क्राइब हैं अगर जतने पी वीडियो बना ली जाये हो खत्म नहीं होने वाले, जो लोग मेरे न्यूजित सब्सक्राइबर्णस हैं उनको नहीं पता होगा कि हम लोग दुबई में पहले रह चुके हैं और बहुत कम टाइम रहे हैं लेकिन वहारी बात है कि मैं दुबई की बहुत ज़ादा फैन हो चुकि हम लोग में मौझूद थे दुबई में और काफी अच्छी जगह इसी वज़े से मुझे लगी तो हम लोग आराम आराम से विजट किया है सारी जगहें क्योंकि हम लोग वहां रहते थे लेकिन जो लोग वहां सबसे पहले आजाता है दुबई मॉल और दुबई फांटेन और यह दोरों को बिल्कुल फ्री ओफ कॉस्ट है कोई आपको इंट्रे चार्जस होगेरा नहीं पे करने यापर दुबई मॉल तो वैसे जितना पी गुम लिया जाए बहुत बड़ा है आप कवर नहीं कर सकते ह हो लेकर वह पे एक वाजरles ले सकते हों वहां पे और वहार से बहुत वहां अधर प्रधे करने पड़ेंगे और हम लोग अंधर नहीं गया काफी बाहर से नज़र आ इंदी और जाहर बते हैं जिनके साथ बच्चे हों तो उनके लिए थोड़ा सा टॉफ हो जाता है लेकिन यहां पर दुबई फाउंटेन वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट है और हर दो गृंटे के बाद यह शो होता रहता है और कोशिश करें आपनों के शो यह शो जगाए होती हैं वो बिलकुल फॉल हो चीक होती है सो या यह वाली चीज है अब आजाता है ब्लू वाटर और ब्लू वाटर एक बहुत ही न्यू जगह है यहां पर खुलिया और यहां पर शेप्स तरह से चलती है ब्लू वाटर ब्लू वाटर बहुत है अब तीसरे नंबर पर आजाता है मिरेकल गार्डन मिरेकल गार्डन हमारे घर के बहुत ही पास था जिनको मदब डिटेल वीडियो ले टेटेल और सबस्क्राइब लीडियोियो से बमारे शाइब ब्लू एक फिरदी और वाटर सैंवल गार्डंब ऑप्यार ऋन चाहिए हमने आपको पेर करने पड़ेंगे 80-90 दरम साइगेस लेकर इतने जादा नहीं है आप लोग अगर लाजमी इसको देखते जो बहुत ही आपको मज़ा आने वाला है कोशिश करो कि दिन में या शाम का टाइम चूज करो कि वैसे तो रात में बहुत जदा मज़ा आता है ऐसी कोई ब बात है खैर मैंने भी यहां पर बहुत जदा सोच के अपनी ड्रेसिंग हो गए रहा सबसेट करके मैं आई थी कि यहां पर बहुत अच्छी पिक्चर लोगी लेकिन हम लोग आते थे थोड़ी सी रात हो गई थी विकास हम लोग रहते हैं रहते थे मलम दुबई में तो निक झाल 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 यह तो समझ लें शाहिद कह सकें कि सबसे जदा प्यारी जगह है और यह है दुबई मरीना और यहां तो आपको फ्री ऑफ कॉस्स यहां पर आना है और यहां शिप वगरे बैठोंगे तो आपको चार्जस मिलेंगे देखें यहां पर शिप वगरे बूफे भी चल ला होता है काफी अच्छा है और यहां पर ऐसा लगता है कि बुल्डिंग्स का जाल बिछा गया है और मालब हर जगह लाइटिंग ही लाइटिंग और रात में तो मुझे तो यह जगह बहुत जादा पसंद आए दुबई मरीना आइधिंग कह सकते हैं ब्लू वाटर से भी जादा प् और बहुत ही पीसफुल जगह और जायर बात है यार इतने अच्छे जगह तो कौन जाना नी चाहिए और वह अली बात है कि हम लोग यहां रह रह रहे थे तो अमनों को दादा नहीं था कि जल्दे जल्दी सारी जगह घूम लें यह वह लोग तो यही सोच रह थे कि हम बहुत मज़ा आया और दुबई मरीना तो मस्ट विजट आप लोग लाजम करें अब आ जाता है फ्यूचर म्यूजिम और यह है कि यह भी जगह अच्छी है लेकिन हम लोग ने अंदर से विजट नहीं किया इसके कुछ चार्जिस होते हैं अंदर के और अजीब बात है कि ह सब्सक्राइब करें तो हम लोग ने एक ही दिन में दोनों जगहें कवर के की तो हमारे पास इतना जदा टाइम नहीं था कि हम अंदर भी जाकर विजट करें लेकिन यह था कि अंदर जाना फिर्स फ्लोर पर जाना यहां पर कोई चार्जिस पर नहीं करने और यह बात मुझ पर तो बड़ी बिल्डिंग खड़ी किये नहीं कि आप लोग देखते रहा जोगा और सामने बिलकुल मैट्रो चली होती है अजीब बात यह कि मैं मैट्रो पे भी नहीं बाट सकी थी कि कि जार बात है बच्चे साथ होते हैं तो मेरे हजबन हमेशा प्रफेर करतेंगे हम ल लेकिन फूटर मेशन भी अगर जिनको इस तरह की जगहें ज़रा पसंद हैं तो वो लोग जादा विजट करें और हां इसकी कुछ चार्जिस हैं मेरे खाल से 1.500 दिरहम्स तो हों गई तो यह वाला सीन है कि जो लोग आए हैं वो कोशिश करें कि मुल्दब जादा जादा विजट कर लें क्योंकि फिर बार बर वह जाली बात आना होता नहीं है वीजा फीस हो गहरा सब कुछ ही होता है और महंगाई काफी बढ़ गई है तो एक ही दफ़र में सारी जगह आए कोशिश करें विजट कर लें और डुबई में तो आप लोगों खुद ही दिल चाहेग और इसकी दुबई जो है विंटर उमीरट की तरह है और समझ लें इसकी दुबई को ही देखते हुए हमारे कराची में विंटर उमीरेंड बना होगा तो इसकी कॉपी करते वे और में नहीं जा सकी लेकिन ये ओल ऑफ एमरेस में मौधूद है और इसके भी कुछ चार्ड़ हैं free of course नहीं है यह लेकिन मेरे हजबन यहाँ पर गयता है इसकी दुबई और उनको बहुत जदा मज़ा आया था बच्चों के साथ जाना अलाओ नहीं है कुछ दो दीन साल के बच्चे को अलाओ नहीं होता कुछ मलब पांस साल के तो अलाओ हो गई दो साल से बड़े बच्चे को मेरे खाल सालाओ है और मेरी बच्ची छोटी ती जिसके वज़ेसे में नहीं जा सकीती लेकिन यहां पर काफी आपको एक्टिविटीज मल सकती है सबसे बड़ी बात दुबई में गर्मी होती है तो फिर जबी थोड़ा सा इसमसारा सा बरफ बरफ और टैंपरिट सेंटर पॉइंट और अधर सन्नों नहीं बहुत जादा शॉपिन किये सो यह आप लोगों को बहुत मजाएगा इंशाल्ला अब हो जाता है ग्लोबल विलेज और ग्लोबल विलेज भी हम लोग एक ही तफ़ा गए हैं शुकर है मैं सारी जगहें से एक एक दफ़ा मैंने वि परफॉर्मेंस भी चल ली होती है तो काफी राश यहां पर भी होता है लोग देख रहे होते हैं बैठके और कुछ बॉलिवुड डांस भी हो रहा होता है कुछ चाइनीज गोरियन इस तरह से डिफरेंट डिफरेंट मुमालिक के लोग डांस कर रहे होते हैं तो यह पी हूं पर करने होगा दिफरेंट डिफरेंट इफरेंट जिन आनीज किए डिफरेंट बना ऊधा हमिर्फरेंट बना मचान अधा ऑविज वह तो थेकिड़े में जाब करने पड़ेंगेश और यहां बहुत जदा रश भी होता है बहुत ही मज़ा आना हो ले है और यह जिन लोगों को एक्टिविटीज करना थोड़ सी परसंद है तो वो लोग विजट कर सकते हैं अच्छा हम लोगों ने बुर्श खलीफा के अंदर जो टॉप फ्लोर पर जाते हम लोगों ने वो जगह विजट नहीं की थी लेकिन मुझे इसका फाइदा यह हुआ कि हम लोगों ने यह जगह विजट कर ली थी और इससे हमें बुर्श खलीफा का पूरा व्यू नजर आ रहा था और यह ग्लास सारा ग्लास फ्लोर बनावाता था तो इसमें भी काफी अच पर चीज़ें पसंद हैं तो वो लोग जरूर विजट करें कुछ लोगों को जिससे हाइट फोबिया होता है वो लोग इतना पसंद नहीं करते तो पर उनके लिए इतनी मलबस आई यह बस और यहां का टिकट एक स्काय उब्जरवेटरी का ऐधिंक 75 तरह तो यह वाली होगे कि सारा कुछ इंसानों का बनाया हुए पूरा आईलेंड इतना खुबसूरत आईलेंड और वह भी इस शेप में के इस तरह से मलब पूरा जो पूरा इनोंना कंस्ट्रक्ट किया हुए यह डिटेल भी बताते हैं यह लोग ना टिकेट में इंक्लूडेड होता है क्या आएगा हर जग़ा में बुर्ज खलीफा सारी जगह नजर आ रही होती है उपर से तो रात हो या शाम हो शाम में वैसे टिकेट थोड़ा एकस्पेंसिव होता है और अगर सुबह बागा टिकेट लो तो खाड़ा कम होता है क्योंको शाम में हरको शाम मैं आना प्रुए कर र तो एक एक पिक्चर के लिए काफी टाइम लग रहा होता है क्योंकि लोग बिल्कुल ना 360 वाले जो वियू होता है उसी भी बैटके पिक्चर लेना पसंद कर रहे होते हैं तो यह वाली चीज है अगर आप लोग को स्टप की जगाने पसंद दें तो लाजमी विजट करें पिर्क पिर्ग काम थैंप और मैंगे अवीं अगर काम कें कैसे आपनी वीडियो में पूरा कवय कर लें कैनी वीडियो वीडियो पीडियो होता है विडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलेगा मुझे अपनी दोआ में याद रखेगा तब तक ले लाफिज टेकर लवियो और बाई